Hello everyone, today's word of the day is lump sum. ध्यान दीजिएगा, L U M P S U M, lump sum. ध्यान दीजिएगा, पी साइलेंट होता है यहाँ पे। आप LUMP SUMP मत पढ़िएगा, आप इसको पढ़ेंगे LUMP SUMP. ओके, आप चाहे तो LUMP SUMP साथ में लिख दें, इसको सटाकर भी लिख सकते हैं, अलग-अलग भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ डैश भी लगा सकते हैं। तो LUMP SUM by grammar noun होता है, ठीक है ना। और इसका हिंदी अर्थ होता है एक मुश्त राशि या एक मुश्त रकम या एक राशि, कुछ भी बोल सकते हैं आप, ठीक। अगर कहीं से आपको वेतन के रूप में या जो भी आपकी मजदूरी हो, पेमेंट हो, हिस्सों में करके यानी बार बार करके न दिया जाए, एक मुश्त जो दे दिया जाता है उसी को कहते हैं लमसम। एक मुश्त राशि या एक मुश्त रकम या एक राशि। इसके सिमिलर वर्ड्स होते हैं राउंड फिगर, राउंड सम और ग्रॉस सम। इन तीनों का यूज़ कर सकते हैं आप, राउंड फिगर, राउंड सम और ग्रॉस सम। इसके अपोजिट होते हैं partial payment, allotment, allocation. Okay, sentence में अगर यूज़ देखना चाहें तो आप देख लीजिए। The labourers were paid rupees five hundred each in a lump sum for the night. यानी मजदूरों को रात्रि के लिए, यानी कह रहा है कि एक मुश्त में पाँच सौ रुपये प्रत्येक को चुकाया गया, चुकता किया गया। यानी मजदूरों को रात्रि के लिए, ठीक है, एक मुश्त राशि में पाँच सौ रुपये चुकाया गया या दिया गया, ठीक। इसके अलावा आप देख लीजिए लमसम जो होता है वह एडजेक्टिव भी होता है। पहला तो नाउन है यहाँ पे लमसम, और यहाँ पे लमसम एडजेक्टिव का भी काम करता है। इसको बोलते हैं एक मुश्त, ओनली एक मुश्त, राशि नहीं। तो यहाँ पर देखिए मैंने एडजेक्टिव वाला भी एग्जाम्पल लिखा है। Lump sum rupees one thousand needed for the repairing of the car. यानी कह रहा है कि एक मुश्त एक हज़ार रुपया कार के मरम्मत के लिए ज़रूरत थी। अब नीडेड मतलब ज़रूरत थी, पास्ट टेंस में है। तो यहाँ पर लमसम के बाद रूपी वन हंड्रेड या वन थाउजेंड, वन लाख जो भी आए तो ये नाउन का काम करेगा, इसलिए एडजेक्टिव हो गया लमसम। यहाँ पे देखिए ए भी लगा है, लमसम मतलब एक मुश्त राशि। तो ध्यान दीजिएगा, बड़ा ही इंपॉर्टेंट यूज़ है। हम अपने बोलचाल में हमेशा इसका यूज़ करते हैं, आप भी बोलते हो लमसम इतना पैसा लग जाएगा, लमसम इतना खर्च आ जाएगा। तो आपको ध्यान देना होगा कि यही लमसम आप बोलते हो।
ओके, जिसको एक मुश्त राशि या एक मुश्त रकम या एक राशि बोला जाता है नाउन के रूप में, और एडजेक्टिव के रूप में बोलते हैं एक मुश्त। और LUMP SUMP मत पढ़िएगा, इसको LUMP SUMP, पी साइलेंट होगा, इसको सटा के भी लिख सकते हैं, दूर दूर भी लिख सकते हैं। ओके, मुझे उम्मीद है कि आपको Word of the day वाली जो वीडियो हैं अच्छे से समझ में आ रही होंगी। समझ में आती हों तो वीडियोस को देखने के बाद आप ढेर सारे लोगों तक शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें। That's all.